कश्या व्यारा हिंदी क्लास में एक बाद फिर से आप लोग का स्वागत है जैसा है कि आप सब्रें पिछले वीडियो में पढ़ा हम लोग हिंदी करते साहिते का इध्यास पढ़ते हैं इसमें विभिन लेखकों पूर्वकाल की भास होने फिर खड़ी भूली भासा के विकास तब का अध्यान हम लोग ने कर लिया है इसके बाद हम लोग कल यह पढ़ा दिया बाद हमें को हिंदी साहिते का विभाजा करना है इसलिए विभिद्वानों ने हिंदी साहिते के दिहास को विभन कालों में विभन घठना द्रमों या लेखकों के योगनात की आधार पर अलाल अलाल भाजान पूते हैं तो आप मों पर लें घड़ी डाल देगे हिंदी साहिते के दिहास का काल विभाजान काल विभाजान में सबसे पहले हमनुगी किने पूर्भ भार्तेर दिए पहला है अधार और भार्तेर दिए इस इंग की जो समय सिमान है वह एरानी सताब्धी से इसमें पूर्भ काल में जे प्राजस्थानी भाषा ब्रजभाषा और प्रथली भाषा का गर्थे प्रचलित था उस काल से ले करते और भार्तेर दिए यूग से ठीक पहले का जितने भी लेखक जितनी भी रचनाई भी हैं उन सब को रखा लिया है फिर 19 सताब्धी के पूर्वार्ध में है जब सन 1860 के बार नव्जाग्रण का अबाएर उसका पदनी सताबी के पूरवार्ध के बार उत्तराद है 1860 के बार नव्जाग्रण का अबाता उसकामयद तक कालभण का धेन किया जाएगा इसके बाद पूर्व भार्देलों काणद भार्देलों से पहले तिहीं की पूर्व भार्देलों इसके बाद 688 में भार्देली के सहित्य पुडे हात्रा में सामने आया है अभूत पूर्व रूप से उन्हें हिंदी साहित्य की सेवा की जिसको ठ्यान में रखते हैं कि 1868 से 1922 के समय को भारतेन रूप के नाम से जाना जाता है तो आपको यह दूसरा अधर में यह भारतेन रूप कि इसकी समय सीमा 1865 से 1922 तक है हिंदी साहित्य की सेवा में जितना योगान भारतेन रूप रिश्चन में रिखतेन रूप कि उस्तान का योगान दूसरा किसी का नहीं प्रांत हुआ यहां ध्यान देने योग बात यह हो कि भारतेन के बाद भूप से विद्वान दे अलग अलग लेखकों के नाम से नए नए योग बने योग प्रवारता कुए किन्तु भारतेन से पहले जो हिंदी बहुत बिखरी ही आठ बोलियां तीन उप भासाएं राजास्थानी ब्रज भासा मैथिली सभी तरह के साहित्यों के मेर से जो एक मिला जुला को हिंदी का भुणा था वह बहुत सुद्ध नहीं प्रतीत होता था बस हमारे चाल पुन न पुनायक, नौचे-शदास अलमिस्र, इंशाओल्ला खां और लणू राली ने केवल खड़ी बुली बिन्दी को सुधारने का प्रयास किया था जैसे मैंने पुनकी वीडियो में बताया है कि इंशाओल्ला खां ने ठेट हिंदी भास आए लिखा उन्होंने बाहरी बुल्चाल के सब्दों को भी नहीं लिखा जो हम लोग बैनिक प्रयूब में लाते हैं कोई वी सब्द किसी भी खासा का जबे अंग्रेशी का मोग चा जैसे लिखी प्रफांता होने के काराखे रामचन शुक रड़े इंशाओल्ला खां की भासा को चुपलित भासा का था भाद्यम्री ने उन्हों सारी भासां उपस समन्वें गया भासा को एक नए अग्यूप दिया आम तोर पर भोल जान में प्रोटी राने वरी भासा हैं कहावते मुहावरे लोखोक्तियां जो हैं दूसरी भासाओं के जो सब्द संसक्रिप के सुधत अक्सम सब्द अवधियर उप्रज भासा के छोटे छोटे तेहाती सब्द सब को मिला करके भासा को उन्होंने पुनिकरां जवहारिक करना दिया आज जो गद्य या जो खड़ी मुलते या मड़ते हैं यह भारतेमीजी की देव हैं इसलिए भारतेमी भरिष्चन जी को ही आधुने हिंदी का जनक कहाड़ाता है इसको रोड करें कि हिंदी खड़ी को लिगर देगी था न या आधुने किंदी के था भारतेयनु निश्चन भारतेयनुजी के बात तक्सम विप्रयोग या तक्सम शेले पुधांचांस के बुदिष्ट हिंदी भास आखड़ी गुदिकार विकास महाविर्पुषा दुवेदी जी ने दिया उसी का लोने भनारस्वें हिंदी नाजी पचाड़े सबागे साथना हो दी तो हिंदी के साहति वरे उनके। परम योगधां को देखते भी हिंदी जीता हिंदी का योता ... उस्कों ये के बेखके विए Mitch di. बवेदे लुगती दोपी सले सिमारे, वग सान उने स सोसे, 92 कि धर में, कि ध्याने, कुछ विद्वाण मैं, ऑनींहीं सोगेंब 1921, कि अने भी करिकार रहान प्यूह्ज द्यूशु नहीं होगा है, ध्यान यए नहीं सिमारे सिमारत हैं, 1922, करें को जूना कि आए पड़ागे हीथा फिर कहीं साहित के स़ाहिता कि इस बीच में से लेख्यूमी से पंदेत राम चंत्र शुक लखा उगे हुआ जिन्नों के mi स्रत्रा अभतантु के स्वशेठ प्राश कothes policies नए की इर्थिमान स्थाफित के लिए तो पांचनल सुक्लेजी की सहली इनके निभंगर आलोचनाद और साहित्य के इतिहास में इनका जितना योगदान था वैसा इनके पहले किसी नहीं दिया था सब अपने आप में अभूत कुर वहीं जो इस बातमान में आता है वो पहले वालों से बढ़ करके आता है तो तीसरा विगुद जब्वेदी इनके समात वाको सुक्लेजी का गद्देश अबसे अधिक बूत क्रिष्टल हाय सी देर तीसरे विगुद को सुक्लेजुद कहा जा जोथा विगान पाता है शुक्लेजुद कीसमान विगा उगे वो उन्हें सो बाईस विग से जोईए उन्हें सो आथ कीसमान में उन्हें सो याशालों कायी ने री यूग मैं इस यूग में भाव और ध्था निवन्धु लिखे गये लिक क निवंद्वों निष्थान ले लिया, आलोचना के चिवेत्र में भुधुन नपी वी समालोचना के विधार सरवाधी दुलिक्सित हुई, निवंद्वी बड़े व्यापक पैमाने प्रुपन लिखेगे, कहानिया पिनएगनाट वियाड़े, किस युग में एक अदबुत द सबसे पहले हिंदी साहित के इस इध्यास को जिसे देवर्णी शिकावती से आज तक पड़ रहे हैं, इसे रामचंदर शुकली ने लिखा, इनके बाद इतके योग में डाक्टर रामचंद्वार वार्मा, लक्ष्मी सागर वास डेरे, डाक्टर नगेर रजेसे विध्वा यहां एक योग्धानी है, शुकल यूगों ने जैसंतर प्रसाद का उदय हुआ, जैसंतर प्रसाद के अच्छे उपन्यास का, नाटक का, कहानी का और साथ साथ में बहुत ही उच्च ओटी के कभी गी थी, इन लुगों ने काभी में इतना योग्धान थी, जिसे देखते प्रसाद जी के यूगों को छाया वाद करना परिया गया है, शुकल यूगों को ही जैसंतर प्रसाद के परम यूगदान के कारण, प्रसाद यूग, इसी यूग में प्रेमचंद जी का भी उतर रहा था, और कि ये कहानी और रुपन न्यासों के इखनों से संपूर साहित क प्रेमचंद नियुग हुआ, सुमित्रा नंदर्पन्त, सुरेकाल्त पाठे इंद्राला, महादेवी बर्मान, आजी विविन गद्यकालों ने जो काभ्य के शेत्र में दूप्त कर्ष्ट कारे कर रहे थे, इन सब का एक साथ ही लिए हुआ, इसी बीज में हमारे ये सब्स् प्रसादियों, प्रेमचंदयों, च्छायवादियों और सुकलियों उन्हें से विशित्र हुआ, यह सोना हर्स का कायदा, सुकलिजी के बाद बहुत से विद्वार्वे, अनगिनक साहित्य रचनाएं में नई दिधाओं का जन्म हुआ, लेकिन कोई भी ऐसा साहित्यकार अ इस आध्वनिक कारण को कोई नाम दे जा सके। इसलिए इस योग को सुकलियों नाम से जोड़ करके तो अंतिम योग्षा साहित्यकर एध्यास का जोड़ भाग है, उसको सुकलोत्तर योग भाग है, सुकलोत्तर का मतलब शुकलके बाद, इसी तरह प्रसाद के बाद था, चायावाद उत्तर और प्रेम चंद जी के बाद का है, तो प्रेम चंद उत्तर योग कि उन्हें चायों में उत्तर को सुकलोत्तर योग भाग है, अब वह योग बनाएं का शुकलोत्तर है। इसो लोगते जो आपा है, इसको नहोग उनी सोसो आपके से आज़ आपका है इसको आज तक इसकी नहोगत अध्यान बढ़ते ज़ा है तो ध्यान नहीं निवाद किया है, कि इन पांच यूगों में इंदी साहिक एको बांट किया गया है इसको आपको प्रोट कर लेंगे, जहां भी सन औगेरा में उस तकों में जो भी भेद होगा उस पर भ्यान न देते में, आपको जो यहां पर डबाया गया है, इसे ही आप सकी नोट करेंगे ठीकर? फिर एक एक करके हम रोग अलग अलग यूगों में थोड़ा-थोड़ा संखेप में जानकारी देते लिए आगे बढ़ेंगे हर यूग के साहितिकारों के नाम, कौन सी विशेष पत्रे का या कौन सी विशेष रचना इस आलवी भी इन सबसे अध्यान परके लिए आगे चलते हैं तो सबसे बाजे हम रोग पढ़ेंगे पूर्गो भात्यन दूर्ग के बायों के तो फेडिना देजें पूर्गो भात्यन दूर्ग किसी लुग को जागरण काल भी नव जागरण काल भी पहाँ आता है जहां देजे की बाती हो जागरण काल को उठागे और ठ्यांते हैं सब्सक्राइं फ़ि पार्रहां कि भारत करन अगरेजे का सबस्belsों उ९ा इस लिए इनिजनभाय। नमीनता की ओर बढ़ने रहे इसी बीच में जो परम्यश्य स्वी देश प्रेमी थे उनको अपने देश, अपनी जाती, अपने शंधता, अपने गवरों की चलता वे उन्होंने लोगों को प्रेरित किया कि स्वयम की ओर, स्वदेश की ओर की आप लोगों को रहिए, आप तो जो एक नई चेतना का संचार किया गया भारतिय जन्मानस में लोगों के मन में एक नई अध्याशा नई उतकंठा जा गए तुई उसी काल को नव जात्रन काल अफ़ाज जात्रन काल की नाम से जाना जाता है इस काल की मध्य भारतिय संस्कृति में सामाजी और संस्कृति को रूप से भड़े व्यापत पैमाने पर परिवर्तन कुए थे इसी काल में खड़ी बोली प्रदी के विकास करा सबसे पहले तो कुछ जो आपके अंदे बताए चार नायकों ने प्रयास किया अतर हो था ही इस काल में ही गोपाल संद्र दिर्धर दास बाराब हिंदे साहित्यता जो पहला नाटक नभुश वह लिखा गया था तो नाटक विधा में इस बारे में लोग पढ़े थी सबसे पहले इस काल में भाल भी प्रेस के स्थापना होगी थी होको और प्रेस आज जिसके कारण पत्र पत्रीन निबंध रें होगे तो लोग अपने लुवा अपने लिखते लोग इंपां कुछ संस्थाएं भारत में स्थाफित हुई थी जिन्हों ने गुंदी भासा के प्रचार पशार में काफी मतुपुन बुंदी का लिए जैसे आरे समाध, ब्रह्म समाध, रामकृष्ण विशन और इसके बाद थियो सोफिकल सोसाइटि थियो सोफिकल सोसाइटि उसमें क्या अग्रेशों की थी उन्होंने बाइबी उसका हिंदे में अवाद कर दाया और खड़ी बोली में अवाद कर लिए बादना शूक या पठाना लें वहों को, तो इस तरह से थियो सोफिकल सोसाइटि थि खड़ी बोली के विकास ने अपना येदि योग दाग दिया तो इस य सब्सक्राइब के तब्तालियत कुछ संस्थाएं में जिनके बारे में अपनिक सकते हैं कि पूर्व हाद में युग में भारत के भासा हिंदी खड़ी बोली के विकास में निम्निखित संस्थाओं ने विशेष योगदान दिया हुए सबसे पहले आपकी संस्थाएं आर्य सब्सक्राइब के दूसरी है दना पाजिए पीसरी जनस्थाएं कि बाहरे जाएं आपकी सब्सक्राइब के दिया है रांस पेस्टन में सब्सक्राइब ठीदे चोथी है प्राग्थना सब्सक्राइब और पांच में सब्सक्राइब की है बियो सब्सक्राइब अब धाने इनके हम स्थापना वर्ष भी लिख लेते हैं सबसे पहले आरे सब्सक्राइब की स्थापना में रधाराशों सब्सक्राइब इस योग में स्वामी ध्यानद सब्सक्राइब स्वामी ध्यानद सब्सक्राइब की सब्सक्राइब इसे इनके खड़ी बूली की लिखा और आम धन्मानस पर उचाया यह सब्सक्राइब उस्से दिर्वन्त रहा उन्नीश्वी सथापदी के उत्रावुका जिसने खड़ी बूली के परचाट असार्में व्यापकिव गणान दिया इसके बाद ब्रह् कि यह राजावान मुन्त राय का स्थापित किया हुआ जो संस्थान था जिसके तहां जुना ने जर्ण सेवा को नव देश से बनाया और अपनी भासा अपने शुदेश प्रेम की भावना पर बल दिया था इसके बाद रांपुश्य मिशन और प्राथमा समाज इन दोनों की ही अस्थात्मा अठारासो शांसर जिस्वे भी रांपुश्य मिशन इस्थात्मा अपत्य स्वामि मुदे लागन ने एक अभूत पुर्दी योगदान तिया साहिते के विस्तार में जन सेवा के विस्तार में और चिलो सोशिकल सोसाइटी जो आपी थी इसकी इसकी स्थात्मा श्रीमतिक एनिवेशेंट ने 1882 इस्थात्मा इसकी इसकाल के प्रमुख संस्थान ने जहां से हिंदु भासा का परचार परशार व्यापकस तरब किया गया इसकी अतरिक्त एक और जी विशेश भाईशियों की दो राजा के लिखा रहे है चोड़े चोड मालिक के वह राजा थी entitled highly घड़ीपोई गयत अधिक विस्तार कि आपकों पूछा इनुक्तिамен दो यह कों से राजा ही रे हैंों ने देंुक्तिक सा takeaway विश्चार किया थो पहले में आपके राजा. शिव पसाद सितारे हिंदी की उपाढ़ी थी शिव करिए उरधु अर्मी फार्स इतार करना चाहते की चाहती कि जो हिंदी की रचना है ранivation जो सब्सक्राय से व路ें से मिलकर क्योंकि पूर्पकाल में भूलों का सासन था भार्थ में तो उर्दू-फार्शी अर्वी भासा का भी काभी पुछाब था यह चाहिए इसको पुसार से तारिये दिजी कि उर्दू-फार्शी मुष्रित हिंदी मासा का गठन किया है किन्तो जो दूसरे राया में यह दूसरे में राजा गुष्मान से निदी भूपे लिए सुद्ध संस्कृत निष्ट हिंदी भासा का प्रयोग करना चाहते है इन्होंने सुद्ध संस्कृत से यह तच्छान साहिली प्रधान हिंदी भासा का गठन किया था इन लोगों ने हिंदी साहित्य के शेत्र में विशेश योगदान दिये हैं इनके अत्रिक्त कुछ अन्य विद्धान के नाम भी विद्धान के अत्रिक्त इन सब के योगदान के अत्रिक्त हिंदी भासा में इधने के भुणों ने जिन साहित्यकारों ने ये साहित्य कारिक लिए उनने इध्यास, गुदूल, विज्ञान, धर्म, पुरान, गुपन्यास, दर्शन, इत्यादी से संबंदित प्रिशयों में प्रचुर मात्रा में साहित्य लिखी बहुत दिख साहित्यकारों से जन्म किया गया, तरहतना की साहित्याद, विधाओं, लड़ित, निवंध, ही पनुख था, लिखे गए थे, इसी कार में भारत्यरु खरिश्चन्दी के पिताग, गुपाल चंद गेगर्दाग जीने नहुष नाम का पहला नांटक लिखा थ अधिक प्रकास में 860 के परान असलिया इसके बाद हम भारते नुख पर चर्चा करेंगे, जो की कलों का आज के लुपूरु भारते नुख तब ही चर्चा में है, आपनों इसको लिख लेंगे, जहां भी कोई समस्यां निप्नों सकते हैं, वीडियो को आपको लगाता पर चर्चा की जाने पीड़ी जाने परिए.